अस्सलाम वालेकुम, this is shahzaib imtiaz। तो आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं आपके साथ एक ऐसी टिप्स और ट्रिक्स शेयर करने वाला हूं एडिटिंग को लेके, color grading को लेके, जिसका यूज़ करके आप अपनी काफ़ी डल पिक्चर को काफ़ी अच्छा color grade कर सकते हैं, उसको काफ़ी अच्छा लुक दे सकते हैं। सो, इसके लिए जस्ट आपको चाहिए होगा एक iPhone, क्योंकि ये जो वीडियो है वो जस्ट iPhone यूज़र्स के लिए, ये जो टिप्स मैं शेयर करने वाला हूँ, क्योंकि आपके पास जो एडिटिंग है वो आप जस्ट इस iPhone के ऊपर कर रहे होंगे, क्योंकि iPhone का अपना सॉफ्टवेयर है, आपको कोई भी डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, कोई भी पेड आपको सॉफ्टवेयर यूज़ करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको जीरो नॉलेज है एडिटिंग को लेके, color grading को लेके, तो आपको घबराना नहीं है। जो मैं आपके साथ टिप्स शेयर करने वाला हूँ, आप जस्ट इसका यूज़ करके काफ़ी अच्छी पिक्चर एडिट कर सकते हैं, color grade कर सकते हैं। इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को SCRIBE कर लें, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि इस चैनल के ऊपर जैसी कोई भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आपको उसका सबसे पहले मिल सके। सो स्टार्ट करते हैं with its color grading. Right side के ऊपर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग इस फोन की शो हो रही होगी। सबसे पहले आपने जाना है फोटोज़ के ऊपर, जो भी आपने पिक्चर एडिट करनी है उसको आपने ओपन कर लेना है। मेरे पास आज की वीडियो के लिए जो सैंपल पिक्चर है वो ये वाली है। ऑलराइट, सो यहाँ पे आपको टॉप साइड के ऊपर शो हो रहा होगा एडिट का ऑप्शन। एडिट पे आपने क्लिक करना है, आपको ये यूजर इंटरफेस है वो कुछ इस तरह का शो होने लग जाएगा। नीचे आपको चार ऑप्शन शो हो रहे हैं। Number one is portrait, second option जो है वो हमारे पास एडजस्टमेंट का आ जाता है, थर्ड ऑप्शन हमारे पास फिल्ट्रेशन का आ जाता है, आप फिल्टर्स यहाँ से ऐड कर सकते हैं। जो फोर्थ ऑप्शन है वो यहाँ पे क्रॉपिंग के लिए आपको यूज़ हो सकता है। अच्छा, हमने सबसे पहले जाना है फिल्टर के ऊपर। सेकंड ऑप्शन जो है फिल्टर का वो विविड फिल्टर है, हमने ये सेलेक्ट कर लेना है। हमारे पास आगे एडजस्टमेंट के ऊपर हम आ जाते हैं, एडजस्टमेंट में आ जाते हैं ब्रिलियंस के ऊपर। ब्रिलियंस में यहाँ पे कर लेता हूँ ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। इसके अलावा हम कर देते हैं हाईलाइट्स को मैं माइनस पे लेके जाना चाहूँगा, highlights minus eighty five percent, eighty कर देते हैं या एटी फाइव परसेंट। शेडोज़ को हम कर देते हैं इंक्रीज, शेडोज़ हमारे पास आ जाएंगे ट्वेल्व परसेंट। कंट्रास्ट जो है वो मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, सो यहाँ पे माइनस थर्टी कर देते हैं। ऑलराइट, और इसके अलावा ब्राइटनेस को मैं नहीं एडजस्ट कर रहा, ब्लैक पॉइंट्स ठीक हैं। और इसके अलावा सैचुरेशन को अगर मैं इंक्रीज़ करना चाहूँ, सैचुरेशन मैं कर देता हूँ थ्री परसेंट, बहुत माइनर सी एडजस्टमेंट कर रहा हूँ ताकि हमारी जो पिक्चर है उसका लुक ज़्यादा ख़राब ना हो, ठीक है। वाइब्रेंस जो है वो मैं फाइव परसेंट पे कर देता हूँ। इसके अलावा मैं डेफिनेशन के ऊपर आ जाता हूँ, डेफिनेशन को मैं ट्वेल्व परसेंट कर देता हूँ। और जो लास्ट में हमारे पास ऑप्शन आ जाता है वो है विग्निटी, जो भी इसको प्रोनाउंस करते हैं। इसको मैं जैसे इंक्रीज़ कर रहा हूँ, देखें आपको जो कॉर्नर्स हैं इसके वो ब्लैक शेडोज़ में आ रहे हैं। अगर मैं इसको माइनस पे करूँगा तो ये वाइट शेडोज़ के ऊपर चले जाते हैं। इसको मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ, इसको मैं जस्ट माइनर सा इंक्रीज़ करूँगा थ्री परसेंट पे, ठीक है। ऑलराइट, तो हमारी जो पिक्चर है वो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी एडिट हो गई है, color grade हो गई है। अगर मैं इसका आपको ओरिजिनल लुक दिखाऊँ तो ओरिजिनल लुक कुछ इस तरह का था और जो एडिट करने के बाद जो लुक आया वो इस तरह का आया है, ठीक है। तो ये काफ़ी बेसिक एडिटिंग थी, बेसिक color grading थी, आप इसको एडिटिंग कर सकते हैं इस तरह से। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको और पिक्चर के सैंपल दिखाना चाहूँगा, जैसे कि अगर इस पिक्चर की बात करें तो इसका अगर मैं आपको ओरिजिनल लुक दिखाऊँ इसके ऊपर आपका इसका जो ओरिजिनल लुक है वो आपको कुछ इस तरह का दिख रहा है और इसके अलावा जो एडिटिंग के बाद, जो color grading के बाद जो इसका लुक आया है वो कुछ इस तरह का आया है। अच्छा, जो मेरी फेवरेट पिक्चर है वो ये वाली है, इसके अंदर मैंने विविड फिल्टर का यूज़ नहीं किया है, तो वो भी मैं दिखा देता हूँ आपको कि विविड फिल्टर का यूज़ करने के बिना भी आपका जो लुक है वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। फिल्ट्रेशन मुझे पसंद नहीं है ज़्यादा, इसलिए मैं फ़िल्टर को ज़्यादा यूज़ नहीं करता, लेकिन काफ़ी लोगों को पसंद है, इसलिए मैंने इस वीडियो में जो फ़िल्टर है उसको अभी शो करवाया है। सो ये थी आज की quick tutorial video for color grading, जिसके अंदर बेसिक स्टेप्स के साथ आप एक काफ़ी अच्छी color grade कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी और अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं इस चैनल के ऊपर तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं डेफिनेटली उसके ऊपर और वीडियोस क्रिएट करूँगा लाइटरूम को लेकर या फिर एंड्रॉइड यूज़र आप कैसे एडिट कर सकते हैं, color grade कर सकते हैं अपनी पिक्चर्स को, तो उसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो जो है वो क्रिएट कर दी जाएगी अगर आप ज़्यादा डिमांड करेंगे तो। वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को अगर अभी तक आपने SCRIBE नहीं किया तो इस चैनल को SCRIBE कर लें और हाँ, iPhone 14 भी आने वाला है।